So hello everyone, welcome back to the channel. I hope दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। आज की जो वीडियो है हमारी वो हिंदी की क्लास एट्थ रहने वाली है। तो इस क्लास को लेने में थोड़ा डिले हो गया, so sorry for that, but अब से रेगुलरली हिंदी की क्लासेस होती रहेंगी, ठीक है। तो लास्ट के क्लासेस में हमने क्या पढ़ा था, वर्ण विचार को देखा था। तो वर्ण विचार में भी हमने सबसे पहले क्लास में वर्णमाला को देखा था, वर्णों के वर्गीकरण को देखा था, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण हमने उन सभी को समझा था। उसके अलावा हमने फिर देखा था उच्चारण स्थान को देखा था फर्स्ट क्लास में, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हमने स्वर वर्ण को बहुत ही डिटेल से जाना, उसका वर्गीकरण अच्छे से किया एंड उसको अच्छे से समझा, ठीक है। अब इस आज की इस वीडियो में हम लोग व्यंजन वर्ण को बहुत ही अच्छे से समझेंगे, ठीक है। उसका जितना भी एक्सप्लेनेशन और जितना भी फैक्ट्स है, जो भी इम्पोर्टेंट है, सब आपको मैं अच्छे से बताऊंगी, ठीक है। बहुत ही क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। अगर आप व्यंजन का सर्च करोगे प्रॉपरली आपको नहीं मिलेगा और एग्जाम में जो आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो बिल्कुल डेप्थ में है, ठीक है। जैसे कि आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि बाह्य प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के भेद कितने हैं, ठीक है। तो अब इस आधार पे आपको बहुत ही रेयरली ही कोई वीडियो या फिर सोर्स मिलेगा जहाँ जहाँ पे आपको इस तरह से पढ़ाया गया हो, ठीक है। बट मैंने क्वेश्चन देखा तो मैंने ही आपके लिए मेहनत करी है, तो इससे पूरा आपको क्या करना है, बेनिफिट लेना है इस पीडीएफ से एंड इस वीडियो से, एंड और भी अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना है ताकि उन लोगों का भी ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए, ओके। सो चलिए सबसे पहले रिकॉल थोड़ा कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा गैप हो गया हम लोगों के इस क्लास में। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वर्णमाला। वर्णमाला में टोटल कितने वर्ण हैं हमारे, बावन वर्ण हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछें कि मूल हिंदी में मूल हिंदी में कितने वर्ण हैं तो चौवालीस बोलिएगा, ठीक है। वैसे नॉर्मली यही पूछा जाता है बावन वर्ण, ठीक है। बावन वर्ण, वर्णमाला में टोटल कितने वर्ण हैं, बावन वर्ण। अब और उसका हम लोग यहाँ पे एक बार देख लेते हैं कि वो बावन कैसे कैसे बनते हैं। सबसे पहले यहाँ देखिए कि स्वर वर्ण कितने हैं टोटल, अलेवन है। स्वर वर्ण कितने हैं, अलेवन है। व्यंजन वर्ण कितने हैं, तैंतीस हैं, ठीक है। संयुक्त अक्षर कितने हैं, चार हैं। ये संयुक्त छा, फिर त्रा, फिर क्या, फिर श्रा, ठीक है। तो इन सभी को हमने ये भी देखा था लास्ट क्लास में कि ये सारे कैसे बनते हैं, आखिर छा किससे मिलकर के बना है, त्र किससे मिलकर के बना है, ठीक है। तो फिर देखिए द्विगुण व्यंजन कौन से होते हैं, ड ढ हमारे द्विगुण व्यंजन है। उसके बाद अयोग वा, अयोग वा भी कितने होते हैं, दो होते हैं। तो इस तरह से जब आप सबको जोड़ोगे, ग्यारह होते हैं स्वर वर्ण, तैंतीस होते हैं व्यंजन वर्ण, संयुक्त अक्षर कितने होते हैं, चार होते हैं, द्विगुण व्यंजन कितने होते हैं, दो होते हैं, अयोगवाह कितने होते हैं, दो होते हैं। अयोगवाह किसे कहते हैं हम लोग, विसर्ग और अनुस्वार को कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ओके। तो दोस्तों ये तो हमारा बेसिक वर्णमाला का था। अब हम लोग बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे व्यंजन के व्यंजन के बारे में, ठीक है। और उसके बाद व्यंजन का कम्प्लीटली वर्गीकरण देखेंगे हम लोग बहुत ही अच्छे से, ठीक है, जिससे कि आपका एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन ना रहे।
ठीक है, व्यंजन के बारे में सबसे पहले देखिए, स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण, ठीक है। तो स्वर के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि किसी और वर्ण की आवश्यकता ना पड़ती हो जिसके उच्चारण में, तो उसे हम स्वर वर्ण कहते हैं। व्यंजन वर्ण के बारे में हम आ, क्या पढ़ रहे हैं अभी, स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण, ठीक है। स्वर की सहायता से जो वर्ण बोले जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए नेक्स्ट पॉइंट, प्रत्येक व्यंजन में अस्वर मिला होता है। प्रत्येक व्यंजन में क्या होता है कि अस्वर मिला होता है। अ के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है, आ के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है। जैसे क है तो उसके नीचे हम लोग क्या करते हैं, आ, आ, क में क्या होता है कि अ जुड़ा हुआ है। जितने भी व्यंजन हम लोग देख रहे हैं उसमें लास्ट में क्या है, अ जुड़ा हुआ है, ठीक है, वो छुपा हुआ होता है, ठीक है। अगर हम क और अ को अलग करेंगे तो पता है क क्या हो जाएगा, क आधा हो जाएगा, जो हलंत हम लोग नीचे लगा देते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ बोला जा रहा है कि प्रत्येक व्यंजन में क्या होता है, अस्वर मिला होता है, ठीक है, और अ के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं होता है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, परंपरागत रूप से संख्या, ठीक है, परंपरागत रूप से व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तैंतीस होती है, ठीक है। और द्विगुण व्यंजन जो हमने पढ़ा, ड ढ पढ़ा, उसको जोड़ देने पर व्यंजन की संख्या कितनी हो जाती है, पैंतीस हो जाती है, ठीक है। अगर आपको ऑप्शन इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि व्यंजनों की संख्या कितनी है, अगर सिंपल ये क्वेश्चन है तो दोनों ऑप्शन साथ में नहीं मिलेगा, ठीक है। और अगर दोनों ऑप्शन साथ में है तो सिंपली आपको बता दिया जाएगा कि परंपरागत रूप से व्यंजन की संख्या कितनी है या फिर द्विगुण व्यंजन को जोड़ करके व्यंजन की संख्या कितनी है, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर हो गया होगा ये सारा चीज़। अब हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरफ चल रहे हैं जो कि है व्यंजन का वर्गीकरण। व्यंजन के वर्गीकरण को बहुत ही अच्छे से हम लोग समझेंगे, ठीक है। आपका क्या पूछा गया था, बाह्य प्रयत्न के आधार पर बताइए, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्टिंग से हम लोग पढ़ते हैं इसको। ओके, उच्चारण स्थान के आधार पर, ठीक है, उच्चारण स्थान के आधार पर तीन प्रकार के व्यंजन है, ठीक है। अब देखिए व्यंजन का वर्गीकरण किया गया है तीन आधार पर। सबसे पहले इसे समझिए, पहला है उच्चारण स्थान के आधार पर, दूसरा क्या है अभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर, ठीक है, और तीसरा क्या है बाह्य प्रयत्न के आधार पर, ठीक है। अब फिर उन सबको भी डिवाइड किया गया है। उच्चारण के स्थान के उच्चारण स्थान के आधार पर तीन है व्यंजन, ठीक है, तीन प्रकार के व्यंजन है। क्या क्या, स्पर्श व्यंजन जो कि 25 वर्ण इसमें आते हैं, अंतस्थ व्यंजन इसमें चार वर्ण आते हैं, उष्म या संघर्षी व्यंजन इसमें भी कितने आते हैं, चार वर्ण आते हैं। तो ये तो डाटा आपको याद करना ही है कि स्पर्श व्यंजन कितने हैं, अंतस्थ व्यंजन कितने हैं और उष्म व्यंजन कितने हैं, ठीक है, ये तो याद करना ही है। और उसके बाद हम लोग देखेंगे अभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार भी कितने आ, कितने में बांटा गया है व्यंजन को आठ आठ भागों में, ठीक है। तो आठ प्रकार के व्यंजन हम लोग देखेंगे अभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर, और उसके बाद बाह्य प्रयत्न के आधार पर दो हम लोग देखेंगे, ठीक है, दो में बांटा गया है स्वरतंत्री के आधार पर और फिर प्राण के आधार पर, जिसमें कि हम लोग अल्पप्राण महाप्राण पढ़ेंगे, और उसके बाद घोष घोषत्व के आधार पर वही घोष अघोष पढ़ेंगे, ठीक है।
तो चलिए उच्चारण स्थान के आधार पर से शुरू करते हैं हम लोग। पहला जो हमारा होने वाला है व्यंजनों का वर्गीकरण उच्चारण स्थान के आधार पर। देखिए सबसे पहले है स्पर्श व्यंजन, ठीक है। स्पर्श व्यंजन के बारे में पढ़ते हैं। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय हवा फेफड़ों से निकलते हुए मुंह के किसी स्थान विशेष कंठ, तालु, मूर्धा, दांत या ओठ का स्पर्श करते हुए निकले तो उसे ही हम क्या कहते हैं, स्पर्श व्यंजन। एकदम सिंपल सरल भाषा में याद रखना है कि जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय हमारे जो स्थान विशेष हैं, ठीक है, जहाँ से उच्चारण होती है, अगर वो सब में स्पर्श हो रहा है तो हम सिंपली उसको क्या बोलेंगे, स्पर्श व्यंजन बोलेंगे, ठीक है। ओके, मतलब जो फेफड़ों से हवा निकल रही है वो मुंह के किसी स्थान विशेष जो जहाँ से उच्चारण स्थान होता है उसको स्पर्श करती है, ठीक है। जब हम बोल रहे हैं तो जो वायु फेफड़ों से निकल रही है वो हमारे मुख के किसी उच्चारण स्थान से जो टकरा करके या स्पर्श करती है उसको, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्श व्यंजन करते हैं। सिंपल सिंपल ऐसा समझना है कि उच्चारण करते समय जो आ, हमारी, ठीक है, हमने ये से देख लिया। आगे देखते हैं कि अगर स्पर्श करे तो उसे ही हम कह देंगे स्पर्श व्यंजन। कहाँ कहाँ स्पर्श करेगी ये, कंठ है, तालु, मूर्धा, दांत, ओठ, ठीक है, ये सब पर, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं उच्चारण स्थान के आधार पर स्पर्श व्यंजन के अब वर्ग देखते हैं, ठीक है। तो इसे बहुत अच्छे से याद करना है कि उच्चारण स्थान के आधार पर जो हमारा स्पर्श व्यंजन के वर्ग हैं, ठीक है। स्पर्श व्यंजन का वर्ग देखिए क्या क्या इसमें आते हैं, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। अब क वर्ग कहने का मतलब क्या है, क ख ग न, ठीक है। फिर उसके बाद च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ न, त थ द ध न, प फ ब भ म। तो ये हमारा क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग हो गया। एक वर्ग में टोटल कितने हैं, पाँच हैं। तो एक वर्ग में टोटल पाँच है, तो पाँच वर्ग इंटू पाँच वर्ण कर रहे हैं तो टोटल कितने निकल आए हमारे, पच्चीस। यही तो अभी हमने देखा ना कि स्पर्श व्यंजन टोटल कितने होते हैं, पच्चीस होते हैं। यहाँ हमने देखा स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं, पच्चीस। पता चल गया कि कैसे होते हैं स्पर्श व्यंजन पच्चीस, क्योंकि स्पर्श व्यंजनों का पांच वर्ग है, क वर्ग, च वर्ग, वही जो भी हमने देखा अभी, त वर्ग, क्या क्या था, त वर्ग, ट वर्ग, प वर्ग, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे क्लियर हो गया। अब इनका उच्चारण स्थान भी क्लियर हमको याद रखना है। क वर्ग कंठ से उच्चारण होता है, च वर्ग तालव्य से उच्चारण होता है, ट वर्ग मूर्धन्य से उच्चारण होता है, त वर्ग क्या होता है, दंत से उच्चारण होता है, प वर्ग किससे उच्चारण होता है, ओष्ठ यानी कि ओठ से होता है, ठीक है। उच्चारण स्थानों के बारे में हमने क्लास वन में अच्छे से डिस्कस कर लिया है, इसलिए बहुत ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। बस यहाँ से हम लोग समझ लिए कि स्पर्श व्यंजन आखिर किसको कहते हैं, ठीक है। जब उच्चारण स्थान को ध्वनि क्या करती है, स्पर्श करते हुए निकलती है, श्वास स्पर्श करते हुए निकलती है, तो उसे हम लोग स्पर्श व्यंजन कहते हैं। पांच वर्गों में बांटा गया है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, ठीक है। तो रिवीजन भी मैंने करा लिया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या था? अंतःस्थ व्यंजन। और ये टोटल कितने होते हैं? चार होते हैं। अंतःस्थ व्यंजन कितने होते हैं? टोटल चार होते हैं। ये क्या होते हैं आखिर? जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच स्थित हो, ठीक है, इसलिए इसे अंतःस्थ बोला जाता है। अंतःस्थ मतलब बीच में स्थित, बीच में स्थित, किसके बीच में स्थित? स्वरों और व्यंजनों के बीच में स्थित। जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच में स्थित होता है उसे ही हम क्या कहते हैं? अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। ये डेफिनेशन से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन यही दे दिया जाएगा कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच स्थित होता है उसे हम क्या कहते हैं। ऑप्शन रहेंगे चार, आपको टिक करना होगा, तो आप जानोगे तब तो कर पाओगे ना, तो इसलिए इसे याद कर लेना है, ठीक है। अब नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं कि इसमें अंतःस्थ व्यंजन में कौन-कौन से वर्ण आते हैं, ठीक है। तो अंतःस्थ व्यंजन में चार वर्ण आते हैं, य र ल व, य र ल व, ठीक है। अब देखना है कि मेन इसमें है कि आप लोग उच्चारण स्थान याद करिएगा, जो कि हम लोग फर्स्ट क्लास में भी देख चुके हैं। या तालु से उच्चारण होता है, र दंतमूल या मसूड़े से उच्चारण होता है, फिर ल दंतमूल से होता है, ठीक है। और यस, व जो होता है हमारा ये दंत और निचले ओठ से होता है, ठीक है। व व बोल करके देखिए, आपको खुद ही पता चलेगा, ठीक है। और ये जो होते हैं जितने भी य र ल व होते हैं वो सघोष और अल्पप्राण होते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम लोग आगे भी पढ़ेंगे, बस यहाँ पर देख लीजिए कि अंतःस्थ व्यंजन कितने होते हैं, चार होते हैं। और हमने देख लिया स्वर और व्यंजन के बीच में उच्चारण स्थित, तो वो हो गया अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। चलिए, उष्म उष्म व्यंजन या संघर्षी व्यंजन, ठीक है। संघर्षी हम लोग बाद में देखेंगे, ठीक है। उष्म और संघर्षी दोनों इन्हीं को बोला जाता है, इसलिए मैंने साथ में लिख दिया। उष्म व्यंजन मेनली इसका नाम है। देखिए उष्म व्यंजन क्या होता है, उष्म जैसे कि नाम से पता चल रहा है, उष्म मतलब क्या होता है, गर्मी होती है, है ना। तो यहाँ पर देखिए, जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय वायु मुख में किसी स्थान विशेष पर घर्षण या रगड़ खाकर निकले और उष्मा या गर्मी पैदा करे तो उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं उष्म व्यंजन, ठीक है। तो क्लियर हुआ, जब हम वैसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते हैं तो क्या होता है, किसी एक स्थान विशेष पर वायु क्या होती है, रगड़ खाती है, और रगड़ और घर्षण से क्या होती है कि गर्मी पैदा होती है। मतलब जिन उच्चारणों को, जिन वर्णों को बोलने से, जिन वर्णों के उच्चारण से गर्मी पैदा हो, ठीक है, और घर्षण या रगड़ करके वो मुंह से बाहर निकले वो ध्वनि, तो उसे ही हम क्या बोलेंगे, उष्म व्यंजन बोलेंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए श श श ह, ठीक है। तो ये जो हमारा है, इन्हीं इन चारों को ही क्या कहा जाता है, उष्म व्यंजन कहा जाता है। संघर्षी व्यंजन भी यही होते हैं, ठीक है। तो बस इसे याद कर लेना है कि उष्म व्यंजन कौन होते हैं, तो ये तो हमने पढ़ लिया कि उष्मा पैदा हो, घर्षण या रगड़ करके आए। और हमने ये भी अब देख लिया कि कौन कौन से होते हैं, श श स ह होते हैं, ठीक है। उच्चारण स्थान भी देख लीजिए क्या होता है, एक बार पढ़ लीजिएगा इसे। बस इतना ही हमें याद रखना है, ओके।
एंड खुद से बोल करके देखिए तो आपको पता चलेगा कि हाँ सच में गर्मी उत्पन्न होती है, ठीक है। जैसे श श श, ह, ठीक है। हमें जब ठंडी लगती है तो भी हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से करते हैं ना। तो इससे भी हम लोग समझ सकते हैं कि इस तरह से क्यों करते हैं, ताकि उससे हमारा बॉडी क्या होता है, अडेप्ट करता है गर्म, गर्मी को, ठीक है। तो इसलिए जस्ट मैंने एग्जाम्पल के स्वरूप बता दिया ताकि आप लोगों को याद भी हो जाए इसी चीज़ से, श श श ह से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग अभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार। ओके, तो हमारा कंप्लीट हो गया उच्चारण स्थान पर, ठीक है। हमने देख लिया, स्पर्श व्यंजन देखा, अंतस्थ व्यंजन देखा, ऊष्म व्यंजन देखा, ठीक है, तीन कंप्लीट हो गया। अब हम लोग देखेंगे अभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार, ठीक है। आठ प्रकार के व्यंजन होते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि अभ्यंतर प्रयत्न क्या होता है। जब हम व्यंजनों का उच्चारण करेंगे तो मुख द्वार के भीतर होने वाली क्रिया को ही अभ्यंतर प्रयत्न कहते हैं, ठीक है। मतलब जब हम व्यंजनों का उच्चारण करेंगे, ठीक है, व्यंजन का हम उच्चारण कर रहे हैं तो मुख के भीतर में ही जो क्रिया होगी, ठीक है, मुख के भीतर में ही जो एफर्ट्स लग रहे हैं उसे क्या कहते हैं हम लोग, अभ्यंतर। अभ्यंतर से ऐसे याद रखिएगा जो अंदर, मुख के अंदर जो भी क्रिया हो रही है किसी व्यंजन के उच्चारण करने में, उस आधार पे हम लोग अभी देखेंगे, ठीक है। अभ्यंतर प्रयत्न मतलब कि मुख के अंदर जो प्रयत्न हो रहा है उसके आधार पर व्यंजन, ठीक है। सबसे पहला इसमें है स्पर्शी व्यंजन, ठीक है। स्पर्शी व्यंजन टोटल कितने होते हैं, सोलह होते हैं, ठीक है। सिंपली हमको, हमें ये याद रख लेना है, स्पर्शी व्यंजन कितने होते हैं, सोलह होते हैं। अब ये स्पर्शी व्यंजन को स्पर्श व्यंजन से कंफ्यूज मत करिएगा, ठीक है। ये स्पर्शी व्यंजन है और ये अलग है, ठीक है। इसकी संख्या कितनी होती है, सोलह होती है, सिंपल याद रख लेना है। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं संघर्षी व्यंजन। उच्चारण स्थानों के मध्य संघर्ष होता है, ठीक है। उच्चारण जितने भी स्थान हैं उसके मध्य में क्या होता है, संघर्ष होता है, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, संघर्षी व्यंजन कहते हैं, ठीक है। इसकी संख्या कितनी होती है, चार होती है, जो कि अभी हमने देखा था, श श श ह, ठीक है। इन्हें उष्म व्यंजन भी कहते हैं, संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। उष्म व्यंजन हमारा उच्चारण स्थान के आधार पर हो जाएगा और संघर्षी व्यंजन के अंतर्गत ये किस आधार पर आ रहा है, अभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर आ रहा है, ठीक है। संघर्षी व्यंजन चार, श श श ह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं स्पर्श संघर्षी। अब दोनों को मिला दीजिए, स्पर्श भी हो रहा है और संघर्ष भी वो लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों चीज़ जहाँ पर हो रही है तो वो कहलाते हैं हमारे स्पर्श संघर्षी। और इसकी संख्या कितनी होती है, चार होती है, च छ ज झ, च छ ज झ, ठीक है। तो इसे भी याद कर लेना है। आगे हम लोग देखते हैं उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त व्यंजन वर्ण, ठीक है। तो इसकी संख्या कितनी होती है, दो होती है और ड और ढ इसका उच्चारण स्थान मूर्धन्य है, ठीक है। अब उत्क्षिप्त का सीधा मतलब होता है कि उठकर, ठीक है। तो इसका मतलब समझते हैं, जिनके उच्चारण में जीभ पहले उठकर मूर्धा का स्पर्श करे और झटके से नीचे आए, ठीक है। तो जिन वर्णों के उच्चारण में जीभ पहले ऊपर उठकर मूर्धा को स्पर्श करती है, ठीक है, मतलब कि जीभ जो है मेनली बस याद रखना कि जीभ उठ करके मूर्धा को ऊपर स्पर्श करती है और झटके से नीचे आती है, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, उत्क्षिप्त बोलते हैं, जैसे ड ढ, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं अनुनासिक, ठीक है। अनुनासिक वर्ण को अब समझना है, व्यंजन वर्ण को समझना है। नाक की सहायता से इन व्यंजनों का उच्चारण होता है। अनुनासिक को क्या बोलते हैं हम लोग? जिनका नाक के सहायता के सहायता से इन व्यंजनों का उच्चारण होता है। जैसे इनकी संख्या होती है पाँच, ठीक है, इन्हें नासिक की भी कहा जाता है, ठीक है। नाक की सहायता से जब हम किसी व्यंजन का उच्चारण कर रहे हैं तो उसको क्या बोल देते हैं? अनुनासिक बोल देते हैं। इसकी संख्या क्या है? पाँच है। हर वर्ग का पंचम वर्ण, ठीक है, सिंपल आपको आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि हर वर्ग का पंचम वर्ण क्या कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन दे देगा अनुनासिक, निनुनासिक, ठीक है, और कुछ उत्क्षिप्त दे देगा, ठीक है, एक और कुछ और लुंठित दे देगा, तो आपको फिर बताना होगा कि क्या होगा। तो हर वर्ग का पंचम वर्ग क्या होता है? अनुनासिक होता है। क्यों? क्योंकि उसे नाक की सहायता से बोलते हैं। जैसे अण, या, फिर उसके बाद न, फिर न, फिर म, ठीक है। तो सब में नाक का हम, नाक की सहायता हम लोग अधिक ले रहे हैं, तो इसलिए हो गया ये अनुनासिक व्यंजन वर्ण, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग चलते हैं अर्धस्वर, ठीक है। अर्धस्वर क्या होता है? ध्वनि जो कभी स्वर हो कभी व्यंजन, ठीक है, वे ध्वनियाँ जो कभी स्वर हो और कभी व्यंजन, ठीक है। तो जैसे देख सकते हैं इसमें सिर्फ दो आते हैं, य और व, ठीक है। इसकी संख्या कितनी है? य दो है और य और व, ठीक है। इन्हें क्या बोला जाता है? अर्धस्वर, ठीक है, क्योंकि स्वर और व्यंजन दोनों रूप में इसका प्रयोग कर लिया जाता है, ठीक है। लुंठित अब देखते हैं, लुंठित व्यंजन वर्ण क्या है? जिसके उच्चारण में जीभ तालु से लुढ़क कर स्पर्श करे, ठीक है। लुंठित कहने का मतलब है जिसके उच्चारण में जीभ, जो जीभ है हमारी तालु से लुढ़क कर स्पर्श करे, उसे ही हम क्या कहते हैं? लुंठित कहते हैं। इसकी संख्या सिर्फ एक होती है और वो क्या है? र है, ठीक है। र आप खुद से बोल करके देखिए, र बोल के देखिएगा तो जीभ लगेगा कि क्या हो रही है, लुढ़क करके आ रही है, ठीक है। र तो लुंठित इसलिए कहा जाता है, ठीक है। सिंपल इसे याद कर लेना है। क्वेश्चन सिंपली ये पूछेगा कि लुंठित वर्ण कौन होता है, और चार ऑप्शन दे देगा र, ल, श, श, तो क्या आप लगा के आओगे? पता होगा तब तो लगाओगे ना, ठीक है। तो इसलिए इसे याद कर लेना है। नेक्स्ट आप देखते हैं पार्श्विक वर्ण, ठीक है, जिसके उच्चारण में हवा जीभ के पार्श्व या बगल से निकल जाए तो उसे कहते हैं पार्श्विक वर्ण, ठीक है। मतलब कि जब उच्चारण कर रहे हैं तो जीभ के पार्श्व यानी कि जीभ के बगल से हवा निकल जाए, ठीक है, तो इसे ही हम क्या कहते हैं? पार्श्विक वर्ण कहते हैं। संख्या इसकी क्या होती है? एक होती है और ल, ठीक है, खुद से बोलिए ल। एक साइड हम लोग टंग बहुत ज़्यादा स्लिप साइड कर देते हैं तो क्या होती है कि जीभ, जीभ के बगल से क्या निकल जाती है? हवा निकल जाती है, ठीक है। तो एक बार देखिए ल, ल खुद से बोल के देखिए, ठीक है। तो बगल से अगर श्वास निकल रही है तो उसे पार्श्विक वर्ण हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो अब एक बार मैं रिकॉल कर देती हूँ इसे। अभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर आठ प्रकार हैं। स्पर्शी व्यंजन जो कि जिनकी संख्या सोलह है, संघर्षी व्यंजन जिनकी संख्या चार है, श श श ह, ठीक है। फिर स्पर्श संघर्षी की संख्या कितनी होती है? चार होती है, च छ ज झ, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए उत्क्षिप्त, जिस उठ कर उठ कर के जिसका उच्चारण आए, जैसे ड ढ, मूर्धन्य से प्रयोग होता है, ठीक है। फिर अनुनासिक हमने देखा पांच अक्षर आते हैं इसमें, हर वर्ग का पंचम अक्षर, ठीक है।
फिर उसके बाद हमने देखा अर्धस्वर, ठीक है, जो कि स्वर भी है, आधा स्वर है आधा व्यंजन है, तो इसकी संख्या दो होती है, य और व। फिर लुंठित हमने देखा, लुंठित जब लुढ़क करके आवाज़ आ रही है तो आ, क्या हो जाएगा, लुंठित कहलाता है, र इसमें आता है। और पार्श्विक मतलब जब हवा बगल से निकल करके उच्चारण हो तो उसको बोलते हैं पार्श्विक, और इसका एग्जाम्पल होता है, इसमें एक वर्ण आता है ल, ठीक है। तो इस तरह से हमारा हमने अभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर आठों भेद अच्छे से क्लियर कर लिए, है ना। तो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यस, अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी से आपके क्वेश्चन मोस्टली बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चन उधर से भी बनेगा, इधर से भी बनेगा, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन कौन सा है, ये है, ठीक है। इस पर क्वेश्चन आपके आ चुके हैं कि बाह्य प्रयत्न के आधार पर व्यंजन वर्ण के कितने भेद हैं, ठीक है, कितने प्रकार हैं। तो यहाँ पे सिंपली अगर ये क्वेश्चन पूछे कि बाह्य प्रयत्न के आधार पर, तो हमारा क्या हो जाएगा, दो प्रकार के हैं, ठीक है। अब क्योंकि दो प्रकार के क्या क्या है, स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर, ठीक है, मतलब स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर एक में बांटा गया है, और हवा की मात्रा या प्राणत्व के आधार पर एक में बांटा गया है। तो सिंपली सबसे पहले हम क्या डिवीज़न कर रहे हैं कि बाह्य प्रयत्न के आधार पर दो है, बाह्य प्रयत्न के आधार पर दो है, एक है स्वर तंत्रियों के आधार पर, एक है हवा की मात्रा के आधार पर, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग फर्दर डिवीज़न कर रहे हैं इसका कि स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर दो होते हैं, घोष या अघोष और अघोष, ठीक है, घोष, सघोष और अघोष, ठीक है, सिंपली ऐसे याद करिए, सघोष और अघोष स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर होते हैं। और हवा की मात्रा या प्राणत्व के आधार पर दो होते हैं, अल्पप्राण और महाप्राण, ठीक है। इसे अच्छे से समझेंगे हम लोग, घोष और सघोष से शुरू करते हैं, ठीक है, ओके। बाह्य प्रयत्न के आधार पर भी स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर हम लोग देखने जा रहे हैं अब घोष और अघोष के बारे में। और इसे अगर आपको सिंपली ये भी बोले कि घोष घोषत्व के आधार पर कितने भेद हैं वर्णों के, तो घोष अघोष होगा, ठीक है। चलिए अब इसे बहुत ही अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे। घोष या अघोष, जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन हो, गूंज अधिक हो, ठीक है, मतलब जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्री में कंपन हो रहा है, वोकल कॉर्ड में क्या हो रहा है, कंपन हो रहा है, ठीक है, गूंज अधिक हो, गूंज क्या हो, अधिक हो, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, घोष या सघोष कहते हैं, ठीक है। और इसमें कौन से वर्ण आते हैं, हर वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है, हर वर्ग का पांच वर्ग हमने पढ़े थे ना, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, ठीक है। तो पांचों वर्ग का जो तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण है, जैसे कि क ख को हटा दीजिए, फिर ग घ अण, ठीक है, तो ये तीनों क्या हो गया, सघोष में आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही समझना है, हर वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण क्या कहलाता है, घोष या सघोष कहलाता है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे अंतःस्थ व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन भी इसी में आते हैं। अंतःस्थ व्यंजन तो हमने पढ़ रखा है, य र ल व, य र ल व भी इसी में आता है, ठीक है। फिर उसके अलावा ह, ह जो है वो भी किसमें आता है, घोष में आता है, ठीक है। तो ये ये स्टेटमेंट पूरा हमें याद कर लेना है कि हर वर्ग का तीन चार ती, तीसरा चार चौथा पाँचवा और अंतःस्थ व्यंजन यानी य र ल व और उसके बाद ह, ठीक है। ये सारे क्या है, घोष या सघोष है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग जोड़ करके देखते हैं एक बार कि कितने कुल सघोष वर्ण हो रहे हैं। तो हर कुल वर्ग कितने हैं, पाँच है, अभी गिनाया मैंने आपको, ठीक है। और हर वर्ग में कितने हैं, तीन है, तीसरा चौथा पाँचवा। तो दोनों को जब इंटू करेंगे तो टोटल कितने वर्ण हमारे यहाँ तक हुए, पंद्रह, पंद्रह सघोष वर्ण हमको मिल गए। फिर उसके बाद चार अंतःस्थ व्यंजन को हम इसमें जोड़ देंगे तो टोटल उन्नीस सघोष वर्ण हो गए। फिर उसमें ह को भी जोड़ देंगे जो कि उष्ण व्यंजन का पार्ट है, तो एक और जोड़ दिए तो टोटल बीस, ठीक है। तो कुल सघोष व्यंजन जब पूछेगा तब आपको लगाना है बीस, कुल सघोष व्यंजन पूछेगा तो बीस लगाना है। हमने देख लिया कि कहाँ कहाँ से आए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं आ, कुछ दूसरी बातें, ठीक है। सभी स्वर वर्ण सघोष है, ठीक है। तो स्वर वर्ण वाले क्लास में हमने क्या देखा था कि सभी स्वर वर्ण क्या है, सघोष और अल्पप्राण है, ठीक है। तो सघोष यहाँ पे हमेशा इस बात को याद रखना है कि सभी स्वर वर्ण कितने क्या होते हैं, सघोष होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी वर्णमाला में सघोष वर्ण कितने हैं जब ये पूछेगा तब क्या हम करेंगे कि सघोष व्यंजन जो बीस आया हमारा प्लस अलेवन कर देंगे, तो मतलब total thirty one. Total thirty one क्या है हमारे पूरी वर्णमाला में सघोष वर्ण है, ठीक है। अगर सिर्फ पूछा कि सघोष व्यंजन बताओ, सिर्फ व्यंजन, सघोष व्यंजन सिर्फ बताओ, तो हम बोलेंगे ट्वेंटी है, ठीक है। लेकिन पूछेगा कि पूरी वर्णमाला में सघोष वर्ण कितने हैं तब क्या हो जाएगा, ट्वेंटी प्लस अलेवन। स्वर वर्णों की, स्वर वर्णों को भी क्या करेंगे, इसमें जोड़ देंगे और ये टोटल क्या हो गया, थर्टी वन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से सघोष हमने कर लिया। अब हम लोग अघोष की तरफ बढ़ते हैं। यस, अघोष में देखिए, अघोष में क्या है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, ठीक है। स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो कहने का मतलब है गूंज बहुत कम हो, ठीक है। तो ध्वनियों के जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, गूंज कम हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं, अघोष बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग पॉइंट, हर वर्ग का फर्स्ट सेकंड, फर्स्ट सेकंड व्यंजन, ठीक है। हर वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन, हर वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन, ठीक है। और जितने भी उसमें व्यंजन बचे अब श स और श, क्योंकि ह तो उसमें आ गया, सघोष में आ गया ह हमारा, तो उसमें व्यंजन में कितने और बचे, स श स बचा, ठीक है। तो हर वर्ग का फर्स्ट और सेकंड व्यंजन और उसमें व्यंजन, तो यहाँ पर हम लोग चलिए कैलकुलेट करते हैं अघोष वर्ण कितने हैं। तो कुल कुल वर्ग कितने होते हैं, पाँच होते हैं, और सभी आ, सभी वर्ग में कितने हैं, दो दो हैं, तो पाँच इंटू दो तो कितना हो गया, दस, दस अघोष हो गए। फिर उसके बाद उष्म में तीन हम लोग देख रहे हैं, श श स, तो यहाँ पर तीन भी ऐड कर देंगे, तो टोटल अघोष की संख्या कितनी हो गई, अघोष व्यंजनों की संख्या कितनी हो गई, तेरह, ठीक है। मतलब टोटल अघोष व्यंजन कितने हैं हमारे, तेरह हैं।
ठीक है, समझ आया। अब नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं सघोष प्लस अघोष पूरे वर्णमाला, ठीक है। पूरी वर्णमाला बनाते हैं, सघोष और अघोष पूरे वर्णमाला मिला करके, यानी स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण दोनों को मिला करके टोटल कितने हो जाते हैं, चौवालीस हो जाते हैं। कैसे चौवालीस? अभी सबसे ऊपर हमने देखा कि हमारा सघोष कितना आया, इकतीस आया, और अघोष हमने कितना लाया, तेरह, ठीक है। तो इकतीस और तेरह जब हम जोड़ेंगे तो क्या हो गया, चौवालीस वर्ण हमारा बन गया, ठीक है। और हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था कि मूल हिंदी के वर्ण पूछेगा तो हमारा चौवालीस आंसर होता है, ठीक है। तो इस तरह से हमने चौवालीस बना करके भी देख लिया सघोष और अघोष, ठीक है। इससे क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक से, सघोष अघोष से। तो अब आप लोगों को I hope अच्छे से ये क्लियर हो गया हो, ठीक है। ओके, अब हम लोग ये देख लेते हैं प्राणत्व के आधार पर। प्राणत्व का, प्राणत्व के आधार पर मतलब प्राण का, प्राण के आधार पर, प्राण मतलब श्वास या हवा के आधार पर, ठीक है। तो श्वास या हवा के आधार पर हम देखेंगे कि दो प्रकार के भेद होते हैं, ठीक है। एक है अल्पप्राण, एक है महाप्राण, ठीक है। अल्पप्राण जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, अल्प मतलब कम, ठीक है, मतलब कम श्वास या कम हवा की जहाँ बात करेंगे तो अल्पप्राण कहलाएगा, ठीक है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकल निकले, जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकलती है तो उसे ही हम क्या कहते हैं, अल्पप्राण कहते हैं। सिंपल है, ठीक है। हर वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण और अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है, सभी मिलकर के क्या बनाते हैं, अल्पप्राण बनाते हैं, ठीक है। फिर से समझिए इसे, हर वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा, ठीक है। कहने का मतलब है क वर्ग है तो उसमें से क, फिर ख को हम लोग छोड़ देंगे, फिर ग, फिर उसके बाद घ को छोड़ देंगे और फिर अन, ठीक है। तो पहला, तीसरा और पांचवा ये अल्पप्राण होता है, ठीक है। तो एक बार खुद से बोल के भी देखिए, जैसे हम क बोल रहे हैं तो कम हवा वायु निकल रही है उससे क, जैसे हम बोलेंगे ख तो मुंह खोलना पड़ रहा है ना हमें, क खा, है ना, ग नॉर्मल बोले, फिर घ मुंह खुल रहा है, मतलब कि अत्यधिक कम, कम आयु जिससे, कम वायु जिससे निकलती है तो वो हो जाता है अल्पप्राण, ठीक है। फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ, पहला, तीसरा, पांचवा अल्पप्राण होता है। अंतस्थ व्यंजन भी अल्पप्राण में ही आता है, ठीक है। अब देख लेते हैं इसे काउंट करके, तो वर्ग कितने हैं टोटल, पाँच हैं। उनमें क्या है, हर वर्ग में तीन व्यंजन, तीन महाप्राण हैं, ठीक है। पहला, तीसरा, पांचवा, तो इंटू करें तो पंद्रह वर्ण यहाँ से निकल गए, ठीक है। और उसके बाद अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, हमने पढ़ रखा है, क्या होते हैं अंतस्थ व्यंजन, यर और लवा होते हैं ना, तो चार उसे ऐड कर देंगे तो क्या हो गया हमारा नाइनटीन, ठीक है। अल्पप्राण व्यंजन टोटल कितने हैं, नाइनटीन है, ठीक है। सिर्फ अल्पप्राण व्यंजन की बात की जाए तो नाइनटीन होगा। और स्वर वर्ण सभी अल्पप्राण होते हैं, ये हमने पढ़ रखा है, ठीक है। सब जितने भी स्वर वर्ण होते हैं वो क्या होते हैं, अल्पप्राण होते हैं। तो सिर्फ अगर आपको अल्पप्राण व्यंजन पूछे कि वर्ण, पूरी वर्णमाला में अल्पप्राण व्यंजन कितने हैं तो उन्नीस हो जाएगा। फिर बोले कि पूरी वर्णमाला में स्वर पूरी वर्णमाला में अल्पप्राण कितने हैं, मतलब स्वर और व्यंजन दोनों को मिला करके, तो हमारा क्या हो जाएगा ग्यारह, सॉरी उन्नीस प्लस ग्यारह, ठीक है, दोनों को जोड़ देंगे ना, स्वर वर्ण कितने हैं ग्यारह और उन्नीस हमारा अल्पप्राण व्यंजन आया, तो दोनों को जोड़ देंगे तो ये क्या बन गया हमारा तीस, ठीक है। तो तीस कुल अल्पप्राण वर्ण पूरी वर्णमाला में कितने हो गए तीस, जब हम सिर्फ व्यंजन पूछेंगे तो उन्नीस बोलेंगे, सिर्फ स्वर वर्ण में बताओ कितने अल्पप्राण हैं तो ग्यारह हो जाएगा, क्योंकि जितने भी स्वर वर्ण हैं टोटल कितने हो, सभी क्या होते हैं अल्पप्राण होते हैं। तो अल्पप्राण अच्छे से आई होप आपको क्लियर हो गया हो। मेरा गला बिल्कुल सूख चुका है, ठीक है ना, महाप्राण बस बचा है, हम लोग इसे कंप्लीट कर लेते हैं एक बारी। ओके यस, महाप्राण, ठीक है, महाप्राण जैसे नाम से स्पष्ट हो रहा है, महा का मतलब क्या होता है अधिक, अल्प का मतलब देखिए हम लोग जिससे कि कम श्वास आए, जिसके उच्चारण में कम श्वास निकले, कम हवा निकले तो अल्पप्राण होता है। अब अधिक हवा जो जब निकल रही है तब हम क्या बोलेंगे उसे महाप्राण बोलेंगे, ठीक है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकले, जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकले उसे ही हम क्या कह देते हैं महाप्राण कह देते हैं। फिर देखिए जिन व्यंजनों के उच्चारण में ह ह कार की ध्वनि विशेष रूप से सुनाई दे, ठीक है, ह ह का साउंड लास्ट में अगर हमें सुनाई देता है तो उसे भी हम लोग महाप्राण मान सकते हैं, ठीक है। जैसे हर वर्ग का क्या है दूसरा और चौथा, ठीक है। तो अभी हमने प्रैक्टिस करी थी कि ख और ग, घ, तो ख जब हम बोल रहे हैं तो लास्ट में ह की भी ध्वनि आ रही है और हम जोर से बोल रहे हैं मतलब कि मुख से हमारा ज़्यादा वायु निकल रहा है, तो यही हो गया हमारा महाप्राण, ठीक है। तो ख घ, ठीक है। उसी तरह देखिए ट वर्ग में देखिए ठ, ठीक है, तो मुंह से हम लोग मुंह से अधिक हवा निकल रही है और ठ जब उच्चारण भी कर रहे हैं तो लास्ट में ह की ह की साउंड आ रही है, ठीक है। तो हर वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है हमारा महाप्राण होता है। फिर देखिए जितने भी उष्म व्यंजन बचे, ठीक है, तो सब वो क्या होते हैं महाप्राण होते हैं, ठीक है। जितने भी उष्म व्यंजन बचे श श श ह, तो ये सभी क्या होते हैं महाप्राण होते हैं। बस इसको ऐसे याद कर लेना है, हर वर्ग का दूसरा चौथा और सारा उष्म व्यंजन महाप्राण है, ठीक है। अब हम लोग इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो हर वर्ग में दो हमें मिल रहा है, दूसरा चौथा वर्ग, दूसरा चौथा वर्ण, तो क्या हो गया फाइव इंटू टू करेंगे तो दस, टोटल वर्गों में कितना हो गया दस हमारा महाप्राण हो गया, ठीक है। और उसमें व्यंजन कितने हैं चार हैं, तो चारों को जोड़ देंगे तो क्या बन गया दस और चार टोटल चौदह, ठीक है। तो टोटल फोर्टीन हमारे महाप्राण की कुल संख्या हो गई। महाप्राण की कुल संख्या हम लोग देखेंगे तो क्या मिला हमें चौदह, ठीक है। तो ये हमारा अल्पप्राण हो गया। अल्पप्राण हमें कितने मिले थे, सिर्फ अल्पप्राण व्यंजन नौ उन्नीस थे, ठीक है। अगर कुल अल्पप्राण की बात की जाए तो तीस थे और यहाँ पे हमें महाप्राण की कुल संख्या कितनी मिली चौदह मिली, ठीक है। अब देखिए अल्पप्राण और महाप्राण को जोड़ करके देखते हैं मूल हिंदी वाले वर्ण बनते हैं या नहीं। तो अल्पप्राण अभी जस्ट हमने ऊपर देखा कि टोटल तीस अल्पप्राण है, ठीक है, और महाप्राण हमने अभी जस्ट निकाला कि चौदह टोटल महाप्राण है। दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो वो हमारा क्या बन गया चौवालीस बन गया, और चौवालीस क्या है हमारे मूल हिंदी की टोटल वर्णमाला है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये बहुत ही लेंदी सा जो टॉपिक था, बहुत सारे जो इसके क्लासिफिकेशन थे, उसे हमने बहुत ही आसानी से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। इतनी आसानी से जो आपको मतलब ये आप जो पीडीएफ देख रहे हो, बहुत ही मैंने टाइम और एफर्ट लगा करके कंप्लीट कंपाइल किया है, ठीक है ना। तो इससे बिल्कुल हेल्प आप लोगों को हुई होगी, ठीक है, और हुई होगी तो प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि इट विल मोटिवेट मी, ठीक है, जब भी इस तरह से मेहनत करनी हो आप लोगों की पीडीएफ पर, ठीक है। तो इस तरह से हमने बहुत अच्छे से कंप्लीट किया। आप इसे क्या करना कि एक बार आ, मैं एक से आ, मतलब दो तीन दिनों के अंदर आपको सारे पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। तो तब आप लोग क्या कर लेना कि अच्छे से ये सब रिवीजन कर लेना, ठीक है। आई होप ये क्लास पढ़कर इस क्लास में आप लोगों को मज़ा आया होगा, ठीक है, एंड आपके डाउट्स भी क्लियर हुए होंगे। सो, इसी तरह पढ़ते रहना है। और टीचिंग एप्टीट्यूड की भी मैंने एक क्लास ली है अभी, तो आप उसे भी देख सकते हो, और इंग्लिश की क्लासेस तो चल ही रही हैं, ठीक है। तो बाय बाय, टेक केयर।